Morning everyone, myself Sarita Chauhan. Today I will teach you G K. Please let's open your books. Student, G K में आज हम पढ़ेंगे chapter number 24, famous Indians. Okay, famous Indians मतलब जो इंडियंस हमारे रहे हैं वो वो जो प्रसिद्ध इंडियंस हैं उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। The path of success lies through struggle, hard work and by sweat. जो आज जो सक्सेस प्राप्त करते हैं मतलब सफलता की राह पर चलकर चलते हैं, उन्हें बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है और बहुत पसीना बहाना पड़ता है, तब जाके सफलता प्राप्त होती है। To achieve success and achievements is not easy to maintain it. जब हम सफलता प्राप्त करना चाहते हैं या हमें सफलता मिलती है तो उसको पाना बहुत आसान नहीं होता, उसके लिए हमें बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। Some great Indians personalities and their achievements are given in this chapter. तो ये जो आपका चैप्टर है फेमस इंडियन, इसमें बहुत सारे ग्रेट इंडियन पर्सनालिटीज़ के बारे में बताया गया है और उन्होंने जो अचीवमेंट्स लिए हैं उनके बारे में भी बताया गया है कि उन्होंने जब कड़ी मेहनत की है तो अचीवमेंट जो उनको पुरस्कार मिले उनके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। तो let us know about them and their achievements too. तो आइए हम इसको पढ़ते हैं उनके बारे में और उन्हें जो अचीवमेंट, जो पुरस्कार प्राप्त हुए, जो उन्होंने सम्मान प्राप्त किया है उनके बारे में जो बताया गया है उसको भी जानते हैं। The nun who was Nobel awarded, Nobel awarded, the nun who was awarded Nobel Peace Prize, Mother Teresa. देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो पिक्चर दी हुई है ये कौन है? ये मदर टेरेसा है। ये एक नन थी। तो इन्होंने पीस मतलब शांति बनाए रखने में ये विश्वास रखती थी। तो ये एक नन थी जिन्होंने नोबल पीस प्राइज का अवार्ड इन्हें मिला था। नोबल पीस प्राइज अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया था। ओके, सेकंड आपका है the founder, CEO and director of Infosys, N R Narayan Narayana Murthy. इनका नाम है एन आर नारायण मूर्ति। ये सीईओ थे किसके? डायरेक्टर ऑफ इन्फोसिस, सीईओ और डायरेक्टर ऑफ इन्फोसिस। ठीक है, इन्होंने ये ठीक है। The CEO of Airtel Sunil Mittal, ये हैं सुनील मित्तल, ये एयरटेल के सीईओ हैं। द फाउंडर ऑफ विप्रो, जिन्होंने विप्रो की खोज की थी, ये हैं Azim Premji. The economics economist, philosopher and Nobel laureate. Okay, तो ये हैं अमर्त्य सेन, जो एक अर्थशास्त्री और दार्शनिक और जिन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है। The queen of singing Lata Mangeshkar, कौन है ये? जो गाना गाती हैं उनकी क्वीन है, ठीक है। The queen of singing Lata Mangeshkar. The missile man of India APJ Abdul Kalam, ठीक है, ये हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जिसे मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। The star of the millennium Amitabh Bachchan, इन्हें तो सब जानते हैं, तो ये स्टार्स ऑफ द मिलेनियम के नाम से जाने जाते हैं। The father of Indian cinema, ये इंडियन सिनेमा के फादर के नाम से जाने जाते हैं, इनका नाम है Satyajit Ray. The poet, writer and Nobel laureate Rabindranath Tagore, ये रविंद्रनाथ टैगोर हैं। रविंद्रनाथ टैगोर ने हमारा नेशनल एंथम जनगण मन लिखा है, ठीक है। तो ये एक पोएट हैं, राइटर हैं और नोबल लॉरेट हैं, ये हैं आपके रविंद्रनाथ टैगोर। तो देखिए इस चैप्टर में फेमस इंडियन आपको कौन-कौन से बताए गए हैं? Mother Teresa, mister Sunil Mittal, mister Amartya Sen, doctor APJ Abdul Kalam, mister Satyajit Ray, mister Rabindranath Tagore, mister Amitabh Bachchan, Mrs Lata Mangeshkar, mister Azim Premji, mister N R Narayan Murthy. Okay students, तो ये आपके फेमस इंडियंस हैं। I hope you enjoy my class. Have a nice day.